ready roll all right सबसे पहले congratulations brother content creator से लेके आज सारी दुनिया को आपका नाम और आपका डायलोग पता है आउकात के बाहर हम जा रहे हैं कैसे देखते हैं यह जो जहरनी रही है आपने जो मैंने जो बहुत पुरानी clipping देखी है वहां से लेके आज हर किसी को आप के बारे में पता है अभी कि आप एक concert में आये थे जुहू में सारी मत किसी उससे पहले कोई और एक actor आया था मैं नाम नहीं लोगा लेकिन वहां पर आपका आपके नाम से बुझ हो रहा था कि बोहन जी को बुलाये बोहन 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 तो कैसे देखते हैं यह सारी जहनी रही है मैं तो इ गणिशनलूमीडिया से साथ साल काले क्या करें इंटरनेट अपास जितना डेटा पैक में आता था उतना उतना इस अब इंटरेट इंटरेट की फ़र्मार आप जा के विए पिछले कुछ सालों में पर उससे पहले जितना मुझे यहाद है लोग पेंडराइव में देखते तो मेरे लिए मैं जन्ता का बहुत आभार मानता हूं इस चीज में कि उन्होंने एक ऐसा भरोसा जता है जो भरोसा ट्रांसलेट होके इतना दिया कि फिर मेरे में हम्मद आगे कि यार मैं एक OTT में भी ट्राय करता हूं और उसके लिए फिर मैं OTT को धन्यावाद करता हूं कि उन्होंने मेरे पर भरोसा जताया मैं को लगता है भरोसा जताते रहना चाहिए किसी पर अगर आप उनको आगे बढ़ते देखना चाहते हैं तो मतलब सबसे बड़ा मैं को लगता है support system अगर आप किसी को बोलें कि मैं आपको कैसे support करूँ एक होता है financial support कि कोई बोले कि मैं आपको चलो फलाने पैसे देता हूं आप एक होता है भरोसा जताने वाला support कि अगर आपको बहोसा जताता है तो already 70% चीज़ें असानी से हो जाती है किसी को confidence देना बहुत बड़ी बात है और में को जनता ने में मेरे को OTT platforms ने काफी दियाया मेरे बड़ी बड़ी बात है बिल्कुल और अब आप आप आवकात के बाहर जा रहे है हां मतलब चादर मेरी जो थी थो थोड़ी और फल किसी ब कि ताजा ख़बर की मैं अगर बात करो जसे कि मैंने बताए कि मैंने एक बार में खतम की है पूरी एंड लोग बहुत appreciation कर रहे है आप गाना आया है और बहुत सारे project है तो अब आप बताए कि यह जो आप जा रहे है अवकात के बाहर अगर रुकने वाले है या आपका सिलसि यह जो शुरू ही किया है भी वह स्टार्ट किया है तो यह चले गाई सिलसला बस यह खुद से ही उमीद कर रहा हूं कि जो आग है जो जिस वज़े से शुरू किया था content बना न वो fire कभी यहां से खतम ना हो कभी बहुत आसान है खतम होनी वो fire कि आपको लगता है चल अब क् क्या करूं तो fire देरे-देरे fade out हो जाती है with time मैं बस कोशिश करूंगा जब तक वो लॉज अलती रहे वो चालू रखती है बसी को भी तो वो बस मेरे अंदर चालू ही रहे हो बिलकुल जो भी आपकी जर्नी रही है उसमें मैंने देखा है बहुत सारे आप सेंडावन भी आया कोवीड भी आया मैंने सुना आपके family members के लिए उसके लिए बहुत ही दिल से तो कोई ऐसा time भी आता है कि जब आप nervous हो गय थे या जब आपने content creator से आपने start किया था तब आपने सोच आपने श्टार्ट किया था अब सेंडाउंस भी आते हैं आज अज हर किसी को पता है कि अवकात के बाहर भूर बाम जा रहे हैं वह मैंको लगता है nervousness का अगर इस सवाल है nervousness से related nervousness है कि नहीं तो मैंको लगता है वह हमेशा होती है कुछ भी करने का जो पहला step होता है वह बह कुछ आप करते हैं कोई फील्ड आप कुछ ट्राय करते हैं तो मैंको लगता है वह पहला कदम होता है खुद को मनाना कि हा यार यह मैं इसके लाइक हूं या मैं कर सकता हूं या नहीं कर सकता है वह बहुत कुछ नहीं होता है और जब वह आजाता है आपके अंदर कॉंदें कि हां मैं कोशिच कर सकता हूं तो में को लगता है सब चीज़ आसान हो जाती है तो मेरी नर्वसनेस भी वहीं तक रहती है पहले कदम तक क्योंकि वो बड़ा मुश्किल होता है लेना कुद को मानाना बहुत मुश्किल है डिल्कुल जी अधने सुनाई कि आप मल्टी टालेंटे अपने अंदर रखा है आप वह वन आप निकालने वाले सिंगर भी है है और क्या है कुछ भी नहीं को लगता है में जितना मुझे जितना मुझे मेरी सूथ समझ के इसाफ से जितना मुझे आता है वो मैं धीर धीर हर प्रोजेक्ट में थोड़ा फड़ा डालता रहता हूं मैं सानी बुलता में बहुत अच्छा गाता हूं मैं सानी बुलता में बह मैं कभी नहीं बोलता कि मुझे ये सब आता है वो सब आता है या यह जब ट्राय करूँगा वो ट्राय करूँगा मुझे थोड़ी पता था मैं इतने character करने माला हूँ जीवन में कभी बिलकुँ बिलकुँ मेरे तो बहुत सौभागय है कि मैं एक इस character की है मैंने अलग अलग तरी कि कोई मामा है कोई दोस्त है कोई पिता है कोई माता है उसके बाद फिर वसंद गाओडे का character करना रफ्ता रफ्ता बहुत ही फरक है जमीन आस्मान का comedy से एकडम डार्क रोल फिर उसके बाद डार्क रोल से रफ्ता रफ्ता उसमें का अलग रोल तो में को लगता है ये बहुत लखी हूं मैं इन चीजों में कि मेरे को करने का मोका मिल रहा है अच अच अर्ली स्टेज अफ मैं करीर तो मैं बड़ा ये चीज को बड़े उस तरह के देखता हूं और इस सब चीज़ें कि मैं क्या कर सकता हूं और यह हमेशा सुचता हूं कि कभी निसोचूंगा लाइफ कि क्या करना है मुझे यह अची प्राइस कि में जो मजा कर प्रिफ प्लान वह यह नहीं णहें कर दो क्या मिर बढ़ा था कि थाइप सुप्डिक वी नहीं बदाता की ताजा कवर का सुप्रिपट कर यह अच्वे नहीं बताता मुझे निंड़ा लिख रहते अब बाज भाई रकुए और में तब दिंडोरा लिखते लिखते, खाना कहते हैं उनोंने मुझे ताज़ा कवर के यह लाइन सुनाया तब फिंटी हुँ उनोंने बोला वस्या प्ले करो गए मैंनेक मुझे सुना हो आगे तो फिर उन्हें बताया Pawस्या कि वसंद गावरे इसकी, यह लाइफ है फिर हमने बोला कि उसको सीरीज में बना के देखें कि रहां बनाते हैं फिर बन कहीं पता ही नहीं था विदिन एक रात में प्लैंग लना मैंने का अच्छा लगा अगर हिट करती है कोई स्क्रिप्ट हिट करना होता है तो एक लाइन भी हिट कर जाती है और नहीं करना होता तो पूरी नरेशन सुन लो आप तीर घंटे की उसके बाद भी समझ नहीं आती है तो जो समझ में आती ही चीज़े व अभी मैं वो करने में बड़ा मज़ाता है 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 तो जहर एक है कि अवकात के भाहर जाते है को आप लोगों ने कैस्टiar किया इन कहा से आई पूरा श्रे उनका है, उनकी लाइन है, सारी उनकी लाइन है, लेकिन ये लोगों के साथ इसले चमकी लाइन क्योंकि हम सब ये बहुत बोलते हैं आपस में, मेरे को जाद है दिल्ली में स्टार्बक्स आया था, नया नया और हम थे टपरी पे चाय पीने वाले बच्चे, पूंगे पेपेश थे लिए डिल्ली में, जहां पर जाके कॉफी पीचे थे थे फिर अचानक पता चलता है कि एक स्टार्बक्स करके चीज देख है तो बुष्टे थे हम कि चलें स्टार्बक्स आज़ा तो पूच्टे थे मुझते हैं तो बीको लगता इसले जाले करे चल एंड मैंने लेखा कुछ एक वीडियो देखा था हमारे इंडिया के जो सबसे बड़े सुपरस्टार है Mr. Shahrukh Khan उनसे भी मिले आप तो कुछ कहना चाहेंगे आपकी आपने कुछ बताया उनको अपने बारे में क्या कुछ हुआ अगर आप कुछ बता सकें यह मेंको इतना याद है कि मैं मिलाता जब उनसे तब वो बहुत प्रमोशन करके आये थे मतलब मेरा जो T2 Docs था उनके साथ वो लास्ट इंट्रव्यू था दिन का तो बहुत ठके वे थे उसके बावजूद उन्होंने एक सिटिंग में पूरे आठ पनने की स्क्रिप्ट बिना ब्रेक के एक बार पढ़ी और फिर बोल दी बस यह है मैं वहीं मेरा जो फैन लेवल उनके लिए और दस गुना जादा बढ़ी है यह देखके कि उनको फिर से स्क्रिप्ट देखने की ज़रूर नहीं पड़ी उनको याद रहता है सब कुछ वो बहुत वो बहुत अच्छा सुनते हैं यह कॉलिटी अगर आप में होंके बता चले की दस मिनिट आने वाले दस मिनिट के बाल आपको अर्बो रुपए मिलने वाल है ऐसी कोई ख़बर आपको मिले तो क्या करेंगे आप मैं पहले जाओंगा टॉयलेट हां मेरा इसके बीचे साइन्स है प्रॉपर आप कुछ अभी भी लगे कि आपके साथ जीवन म नहीं कि आपको जीवन सर्प्राइज आप सर्प्राइज होने वाले जीवन में जब आपको लगे आरे यह चमद का मेरे साथ कैसे हो रहा है आप उठें आप सबसे नदीक टॉयलेट है बहां जाए और आप सुसू करतें अगर आपको अपने शरीर में कुछ गीला गीला फी मैं सुसू करूंगा क्योंकि अगर मैं गीला नहीं हुआ अगर मैं सही में टॉयलेट में हूँ और मेरे नहीं नहीं टूटी इसना मुद्धा ख़बर सच्ची है फिर आगे का प्लान करेंगे क्या करना है लेकिन सबसे पहले जब आपके तरह सा कुछ सर्प्राइज हो आप आप पहले वाश्रूम जाएं और पहले खुद मेक्शोर करें कि आप सपना नहीं दिख रहें तो अपने बारे में ये बहुत ही सुपब था तो अपने बारे में किस तरह की ताजा खबर सुनने की इक्छा रखते कि यार मेरे बारे में इस तरह की खबर आनी चाहिए इस त तो में को लगता है वो मिरजात हो गया और लखीली वो ऐसा हुआ कि दो शोज आगे बैक तू बैक ताजा और रफ्ता में को लगता है ये एक एक ये खबरती हो में को अब किसी चीज़ का मुह नहीं है मेरेको बस इसका है और एक पहली बॉलिवूड फिल्म का है हां मलब हर जीज़ का जो फर्स्ट होता है वो बड़ा स्पेशल होता है तो मेरे लिए वो है कि अभी OTT का हो गया अभी देखते हैं अंगला फर्स्ट क्या होता है मेरे लिए बहुत ही जल्दी ताजा ख़बर आने वाली है आपको I think कुछी घंटे या कुछ दिनों में वॉलिवूड के ऊपर भी बहुत ही अच्छी ख़बर आएंगी अगर क्योंकि आपने वॉलिवूड की बात कि अगर ऐसे कुछ लिष्ट बनाते हैं वो जी कि ऐसे इस एक्टर के साथ जैसे कि आपने मिश्टर शारुक खान की जी के बारे में बता है तो ऐसी कोई लिष्ट बनाते है कि म इन एक्टर के साथ में काम करना है मुझे अक्टर का नहीं पता फ्रैंकली क्योंकि में फिमेल बोथ यह नहीं बोथ मुझे नहीं पता क्योंकि वो डिरेक्टर का कॉल होता है मुझे कि इन डिरेक्टर के साथ काम करना है ये मेरे को बड़ाई इंट्रेस्टिंग लगता है स कि अब से कम उस कमरे में तो बैठ हूं जहां वो बैठ के बात करते हैं, मिरको बस उनको सुनना है कि क्या बाते करते हैं, क्योंकि कितना नॉलेज का कितना महाँ सागर है, तो वहाँ बैठ के कर आप दो तीन चीजे, दो मिनिट भी बैठ के कुछ सुन ले ना बढ़िया, और इस वह कहीं जीवन में लागू होजाए, तो तो किया काम, फिर वो किसी भी फिल्म स्केडिल से, शुट करने से बड़ी चीज है, बड़ी बड़ी, बड़ी बब, तो किस तरह कि स्क्रिप्र का इंतिजार है आपको, लाइक- बुवान जी को, रोमांटिक, हेरो, एक्शं, पर यहीं पर यहीं सर्प्राइजिंग मुझे निपता था इसा ग्रेड रोल करने वालों ताजा कवर में इतना विची तरह सा आदमी हो जाता है जो पैसा मिलने के बाद नेगेटेव रोल ही हो एक तरह से सीरीज में दिल्कु उजे निपता है मैं तो कॉमेडी करता है था वै एक efficient type मिलता है को इस retreat स्क्रिप्ट होनी चीजी स्क्रिप्ट पिर त्रो मैंस में निटल जाएगा फिर action भी निगल जाएगा पर emotional भी निखल जाएगा baby सब निकल जाएगा जैसा कि मैंने बात है कि एक्टर है, आप राइटर है, टेरेक्टर भी है, अच्छे अच्छे गाने भी लिखते हैं, सिंगर भी है आप और अब कुछ देखेंगे हम आपको आपके अंदाज में कुछ वो एक डिफरेंट ऐसे कुछ शायद मैं काम कर रहा हूँ एक नए क्यरेक्टर पर जो कि पहले दो फ्रेंक्ली मेरे यूट्यूब चैनल पर ही दिखेगा लोगो वो एक बर वहाँ पक्का हो जाए क्यरेक्टर फिर उसको शायद मैं लॉंग फॉर्माट में कहीं लेक्या हूँ पर अभी में को एक नया क्यरेक्टर लाने की बड़ी उच सुकता है अभी काम कर रहा हूँ उस पर क्यों क्यरेक्टर आजा एक बर बिल्कुल आएगा वो उसकी भी तादा ख़बर आने वाली है ऐसा लोग कहते है कि आप यूट अभी और टेक्स बड़ते हैं नतां मस्त टाइम पर बड़िया अगे डर नहीं आपको किसी चीज का डर है वह एक्टिशी का डर है कि खर्चे नहीं में खर्चे कम मतलब बहुत सोच समझ कि खर्चें जो की बड़ा आसपास के लोग बड़ा दुखई होते हैं इस चीज से क कि प्लीज कुछ खरीद ले भाई, कुछ तो खरीद ले अपने ले, क्योंकि सब कुछ यूजरी क्या आदा है, अभी सब कुछ गिफ्ट है, कही शूट किया तो वो जो कपड़ें, वो बोलते है महुंपत में कि आप रख लो, क्योंकि मेरी अलमारी खाली जाती है, दो जीन्स दो काली शर्ट, दो सफेज शर्ट, दो टी शर्ट पस, जूतो का बड़ा शॉक है मिरको, मुझे भी है, हाँ, जूतो का बड़ा पागल हूं है जूतों के पीछे, तो किसी को अगर मुझे लाइफ में तोफा देना है, तो जूते डिब्बे में दाल के दीजिएगा, उसक वलेंटाइन डे है, रोमेंटिक डे है, आप कितना बिलीब करते हैं, क्या कुछ प्लानिंग है, इसके इंट्र्वू के बाद आप कोई है, जिनके आप, 365 दिन प्यार होना ची, एक दिन दिखाते हैं, एक दिन Mother Day बनाते हैं, एक दिन आप Father Day बनाते हैं, आप सब को प्यार क किजिए 365 दिन ये सब बार के चोचले बाजी है, ये सब मेंको लगता है, ये जो दुकाने होती, जहां जाए गिफ्ट मिलते हैं, ये उनका चालू किया है, ठाकि उनका बिजनस बढ़े, मेंको लगता है, आप 365 दिन किसे प्यार किजिए, मोबद किजिए, और रोज बताए अगर कुछ लाइने, अगर आप सुनाना चाहिए, जो भी आपके अंदार में, कुछ भी आपने नहीं लिखी हो, पुरानी, आपका फेवरेट गाना और जो भी आप बार बार गुन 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 आते, कौपीराइट तो नहीं आएगा, ने, कौपीराइट नहीं आएगा, यह रियल भुवन हमारे सामने है न, इसले कौपीराइट नहीं गाने गाने गातो, ने, ऐसे नहीं आता है, वो हम बजाते हैं, वो आता है, ऐसे, आपका नहीं आएगा, ठीक है, मेरा एक फेवरेट गाना है बहुत, मौमद रफी साब का, यही तो बात हो रही है काम की, कोई नजर तो होगी मेरे नाम की, पुकारता चलाओं मैं, गली-गली बहार की, बस एक चांज उल्फ की, बस एक निगाह प्यार की, पुकारता चलाओं मैं प्रफ़ोगे बाता है बच्छों की, बच्छों की, बस्ता है, बस्ता है, क्या है बस्ता है।